देश के जाने माने पहलवान jantar mantar पर फिर जुटे हैं इस शिकायत के साथ कि जब वो ओलंपिक और वर्ल्ड कप में पदक जीतते हैं तो सब उनके साथ फोटो खिंचाने आते हैं, लेकिन जब वो अपने ही संघ के खिलाफ शिकायत कर रहे हैं तो कोई सामने नहीं आ रहा। पहलवान कुश्ती फेडरेशन के अध्यक्ष बृज बिहारी शरण सिंह के इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि कुश्ती के खिलाड़ियों का उत्पीड़न हो रहा है। सात खिलाड़ियों ने आज Supreme Court का रुख किया कि पुलिस उनके यौन उत्पीड़न की FIR तक लिखने को तैयार नहीं। हालांकि उनके धरने के साथ साथ दो तीन बातें भी हुई हैं। पहली बात तो ये कि जांच के लिए बनी ओवरसाइट कमेटी की सिफारिशें सामने आ गई। दूसरी बात यह कि ओलंपिक संघ ने भारतीय कुश्ती संघ के चुनाव टाल दिए हैं। ओलंपिक संघ अब एक अब एक एडहॉक समिति बनाएगा जो 45 दिनों में चुनाव कराएगी। कुछ देर पहले पहलवानों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपनी कई शिकायतें रखी, तो सवाल तो इसमें कई सारी बातें भी सामने आई हैं। और हमारे सहयोगी मुकेश सिंह सेंगर हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस खबर पर चर्चा करने के लिए। मुकेश, आपके साथ साक्षी भी हैं, क्या कह रही हैं साक्षी?
देखिए, जो पहलवान jantar mantar बैठे हैं उन्होंने सुबह अपील की थी कि तमाम जो खाप पंचायतें हैं या राजनीतिक दलों के लोग हैं वो उनके सपोर्ट में आएँ। तो उसके बाद जो खाप पंचायतों के लोग हैं और तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेता हैं वो यहाँ पर पहुँच गए हैं। मैं बात करता हूँ सुरेंद्र सोलंकी से, जो कि खाप पंचायत के प्रधान हैं। सोलंकी जी, आप किस तरह से सपोर्ट कर रहे हैं पहलवानों को?
हर तरीके से सपोर्ट है और मेरी उत्तर भारत की सभी खापों के प्रधानों से बातचीत हो रखी है और कल सब लोग यहाँ आना शुरू हो जाएंगे। भारी तादाद में यहाँ पर मजबूती से इन हमारे परिवार के बच्चों के साथ खड़े हैं जब तक इनको न्याय नहीं मिल जाता।
आ, मेरे साथ Bajrang Punia हैं जो खुद यहाँ पर बैठे हुए हैं। बजरंग जी, आ, आपकी जो महिला साथी पहलवान हैं उन्होंने शिकायतें दी, सात शिकायतें हुई, अब तक जो केस है वो दिल्ली पुलिस ने दर्ज नहीं किया है। अगला कदम क्या है आपका, आप क्या करेंगे आप लोग, और क्या jantar mantar पर जो लड़ाई है वो काफ़ी लंबी रहेगी?
देखिए, जब तक न्याय नहीं मिल जाता तब तक यही है।
हम्म
और FIR की बात अगर हम करें तो वो तीन दिन हो गए हमें, तो मुझे लगता है कि दिल्ली पुलिस उसका बेहतर जवाब दे सकती है, किसके दबाव में वो कंप्लेन क्यों नहीं कर रहे हैं।
हम्म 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 अच्छा, तो अभी आ, कल आप लोग Supreme Court भी आज गए हैं, तो Supreme Court से क्या उम्मीद है आपको?
देखिए, अभी मेरी लीगल टीम से बात नहीं हुई इस बारे में कि आ, क्या मैटर है। जैसा भी जो भी गाइडलाइन होगी आप लोगों को ज़रूर बताई जाएगी कि भाई क्या इस पे आ, हम आगे स्टेप ले रहे हैं।
आपने तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं या खाप पंचायतें हैं उनको भी अपील की है कि वो आपके इस प्रोटेस्ट में साथ आएँ। जब आप पहली बार बैठे थे तब आपने इस तरह की अपील नहीं की थी, इस बार ये अपील क्यों की? क्या आप जो आप लोग महिला पहलवान हैं या आपका जो संगठन है वो कमज़ोर पड़ रहा है इसलिए अपील कर रहे हैं?
नहीं, देखिए, पिछली बार जो हमारे साथ जो राजनीति हुई है, कुछ कारणों से हम जो क्योंकि पहला प्रोटेस्ट था, हमें नहीं पता था कि भाई ऐसी चीज़ें हमारे लिए नुकसान होंगी।
हम्म हम्म हम्म
तो पहले भी हमारे साथ जुड़ने के लिए सभी लोग आए थे और आज भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं।
हम्म हम्म
और जो हमसे गलतियाँ हुई हैं उनके लिए हमने ये भी बोला कि भाई हम राजनीति का शिकार हुए और अब नहीं चाहते कि दोबारा से हमारे साथ राजनीति हो, क्योंकि हम अपने गेम को बचाने के लिए आए हैं, कुश्ती को बचाने के लिए आए हैं।
हम्म हम्म जो जांच कमेटी जांच कर रही है अभी और उसकी रिपोर्ट दिल्ली पुलिस ने भी मांगी है, क्या उस जांच कमेटी पर भरोसा नहीं है आप लोगों को?
कौन सी कमेटी? वो सारे उनके इशारे पे, बृजभूषण के इशारे पे काम कर रहे हैं सभी लोग, और सभी काम तो बृजभूषण कर रहा है, तो कौन सी कमेटी है?
अच्छा। हम्म
तो वो कमेटी तो बस नाम की है कि भाई कमेटी बनाई थी, और वो क्योंकि एक आर्टिकल में आया हुआ था, कमेटी के किसी मेंबर ने बोला कि भाई मैं खुश नहीं हूँ, और उसी ने बोला कि बृजभूषण से जिस दिन बात उस दिन लॉयर भी नहीं था।
हम्म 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 लेकिन उस कमेटी में तो काफ़ी बड़े बड़े खिलाड़ी हैं, पीटी उषा हैं।
पार्टी से भी तो वो पार्टी से भी तो है, किसी न किसी पार्टी से भी तो है ना, किसी का दबाव होगा, तो हमें नहीं पता कि भाई उनके ऊपर किसका दबाव है।
अच्छा। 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 तो jantar mantar पर कब तक बैठने का प्लान है आप लोगों?
जब तक न्याय नहीं मिल जाता तब तक बैठे।
तो बिल्कुल ये Bajrang Punia हैं और यहाँ पर आप
मुकेश, सवाल ये था कि जो ओवरसाइट जी, जो सवाल था कि ओवरसाइट कमेटी की रिपोर्ट आई है उसमें दो तीन बातें कही गई हैं।
जी जी जी
पहली बात तो यही कि जो चुनाव होने वाला था उसको टाल दिया गया है, उसके लिए एक उन्होंने एक एडहॉक कमेटी बना दी है। साथ ही ये भी कहा है कि जो सेक्सुअल हरासमेंट की बातें होती है तो उसको जांच करने के लिए वहाँ पर कोई मैकेनिज्म नहीं है, ये भी एक उन्होंने पॉइंट आउट किया है। फिर दूसरी बात उन्होंने ये भी कही है कि खिलाड़ियों में और जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ डायलॉग होना चाहिए, कम्युनिकेशन का गैप है, ये बात भी इस कमेटी ने कही। तो ऐसा नहीं कि एक तरफा रिपोर्ट है। तो क्या कह रहे हैं इस पर खिलाड़ी, क्या उनको लगता है कि जो चुनाव टालने का फैसला हुआ ये वाकई एक सही फैसला है और उसके बाद जो अगला चुनाव होगा वो निष्पक्षता से हो सकता है?
देखिए, जांच कमेटी की जो रिपोर्ट आई है उसमें जो चुनाव था भारतीय कुश्ती संघ का उसको टाल दिया गया है और अब एक कमेटी बनेगी जो चुनाव करवाएगी 45 डेज बाद, उस पर क्या कहना है आपका?
कमेटी से तो हम पहले से ही दुखी हैं, जो कमेटी बना रखी उससे ही परेशान हो रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसने तो कुछ किया नहीं, दूसरी कमेटी और बना के और परेशानी में डाल दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
हमारा लक्ष्य चुनाव का नहीं है कि हमें चुनाव लड़के प्रेसिडेंट बनना है।
हम्म हम्म हम्म
हमारी लड़ाई न्याय की है और वो लड़ाई लड़ेंगे हम।
हम्म साक्षी, जो कमेटी है उसकी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि भारतीय कुश्ती संघ में महिलाओं की जो कंप्लेंट्स हैं उनको सुनने के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं है, तो उस पर क्या कहना है आपका?
समझी नहीं जी मैं, आपने क्या बोला?
जो जो कमेटी की रिपोर्ट आई उसमें कहा गया है कि भारतीय कुश्ती संघ में महिलाओं की जो शिकायतें होती हैं सेक्सुअल सेक्सुअल हरासमेंट की, उसको सुनने के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं है वहाँ पर, इस पर क्या कहना है आप? मतलब कोई मतलब कोई कोई वहाँ पर तरी, तरीका नहीं है सुनने का वहाँ पर।
कोई कमेटी नहीं है उसके ऊपर सुनने के लिए, सुनने वाला नहीं है।
हम हाँ, फेडरेशन में।
फेडरेशन में। हाँ, क्योंकि कमेटी कभी बनाई नहीं गई सेक्सुअल हैरेसमेंट की, ना ही हमारे कभी संज्ञान में डाला, ना कभी बताई गई कि कोई सेक्सुअल हैरेसमेंट की भी कमेटी है।
हम्म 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 हम्म
वरना ये एक सेंसिटिव टॉपिक्स हैं, जगह जगह कैंप्स में बताना चाहिए अ, छोटे बच्चों के कैंप लगते हैं, जूनियर कैंप लगते हैं कि ऐसे कमेटी है, किस कोई हो तो आप उस मेंबर के पास जाके अपनी कंप्लेंट कर सकते हो।
हम्म
तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है। मुझे भी बाद में ही पता चला प्रोटेस्ट शुरू होने के बाद कि ऐसी कोई कमेटी होती है और उसमें मेरा नाम डाला उन्होंने, था नहीं, उन्होंने सिर्फ अपने बचाव के लिए डाला कि मैं भी सेक्सुअल हरासमेंट की कमेटी का एक मेंबर हूँ, लेकिन था नहीं ऐसा, मुझे कभी बताया नहीं गया।
हम्म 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 हम्म।
तो बस यही कहना है कि होनी चाहिए कि आगे इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स ना हो, शुरुआत होते ही आ, हम उस तक रीच कर सकें।
दिल्ली पुलिस ने अभी तक जो आपकी कंप्लेन है उस पर कोई केस दर्ज नहीं किया है और सात जो आप लोग प्लेयर्स हैं उन्होंने कंप्लेन की है जिसमें एक नाबालिग लड़की भी है। अगर पुलिस कार्रवाई नहीं करती है तो आगे फिर आप लोग किस तरह से अपने आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे?
आ, देखो अभी तो हम यहाँ बैठे ही हैं और जब तक ये चीज़ नहीं हो जाती हम यहीं बैठेंगे।
हम्म हम्म।
और वही बात है कि हमारी न्याय की लड़ाई है, सच्चाई की लड़ाई है, तो हम यहाँ से नहीं उठने वाले।
आज आप सभी ने खाप पंचायतों को भी इनवाइट किया है।
मुकेश, साक्षी से एक सवाल पूछिए कि क्या सरकार से कोई संपर्क उनका हुआ है, सरकार से कोई बातचीत हुई है, कोई मैसेज आया है कि बातचीत करेंगे और उनको अपना धरना खत्म करना चाहिए?
जी जी
ये बातचीत के लिए जैसे पहली पिछली बार हुआ था, पिछली बार बातचीत के कई दौर हुए थे, क्या इस बार भी कुछ ऐसा संकेत मिला है उन्हें?
जी जी। साक्षी, पिछली बार जब आप लोग बैठे थे यहाँ पर तो सरकार ने बातचीत भी की थी, आपसे कमेटी बनाई थी। क्या इस बार आप कल से बैठे हैं, कोई संपर्क सरकार से हो पाया है, खेल मंत्रालय से या किसी और से?
नहीं सर, कोई संपर्क नहीं हुआ है, किसी का कोई कॉल नहीं आया है।
हम्म हम्म हम्म।
जी
आपको लगता है कि सरकार अगर बातचीत करे तो कोई समाधान निकल सकता है?
देखो, बातचीत हमने तो थी वो जो हमारी पूरी रख दी।
हम्म हम्म
पिछले प्रोटेस्ट में हमें खेल मंत्री जी ने बुलाया था, हमने अपनी सारी बात बताई, उनको सब पता है, उनको सारी बातों के बारे में पता है,
हम्म हम्म हम्म
जी।
हम्म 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 हम्म।
हमें कुछ नहीं रखना, अब तो उन्हें ही अपना फैसला सुनाना है।